दुनिया में अगर सभी चीजें खत्म भी हो जाएं तो एक चीज जो कभी भी आउट ओफेशन नहीं होगी वो है खाना अरे भाई खाना खाना कौन बंद कर सकता है इंसान जीता ही खाने के लिए है लेकिन खाना खाने से ज़्यादा जरूरी है ये देखना कि आप खा क्या रहे हैं क्योंकि हम आपको बता दे कि इस दुनिया में कुछ ऐसे भी वेंजन मौजूद हैं जिने खाने के बाद आप अपना दूसरा मील ले पाएंगे या नहीं इसकी कोई गैरंटी नहीं है और अगर आपको हमारी बात पर विश्वास नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं वीडियो के लास्ट तक बने रहीएगा आपको पूरा विश्वास अपने आप ही हो जाएगा बुल फ्रॉग बुल फ्रॉग जिसे अमेरिकन बुल फ्रॉग भी कहकर बुलाते हैं जहां अमेरिका और साउथ अफरीका की लोग इन्हें नाश्टा बना लेते हैं। जिहां दोस्तों, जिस मेंड़क को देखकर ही कुछ लोगों को घिन्ना दिये, उसे अमेरिका, साउथ अफरीका और फ्रांस जैसे देशों में बड़े ही चाव से खाया जाता है। और खास करके इनके टांग तो बहुत जादा फेमस है। वैसे हम आपको बता दें कि इसे खाने में कोई दिक्कत नहीं है। बस इस बात पर ध्यान देना होता है कि आप किस साइज का लैक पीस खा रहे हैं। क्योंकि अगर बुल फ्रॉग साइज में बड़ा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर इसका साइज छूटा है तो इसकी वज़े से कई सारी बीमारियां हो जाती है। और कई लोगों की तो जाने भी जा चुकी है। लेकिन फिर भी लोग इसे बड़े चाव सिखाते हैं। ऐसे में आपको दमाग में ये सवाल हमेशा आता है कि जब खाने की इतनी सारी चीज़ें दुनिया में मौझूद हैं तो लोग क्यों इस तरह की डेंजरस चीज़ें खाने में लगे हुए। जवाब में हम आपको बता दे कि ये दुनिया हैं और यहां कुछ भी हो सकता है। वैसे अगर इसके benefits की बात करें तो उसे खाने से human body में immunity system काफी बढ़ता है। और ये vitamin A, B, C का अच्छा source भी है। लेकिन अगर आपको cyanide से बचना है तो उसे पका कर खाने में आपकी भलाई है। वैसे elderberry के फायदे सुनने के बाद ये मत समझ जाईएगा कि आगे हम आपको हर danger फूल के फायदे बताने वाले हैं। आगे देखिए ऐसे खतरनाक foods इस वीडियो में माजूद हैं जिनके बारे में सुनकर आप भी चकर आजाएंगे। सीफूड ऐसी चीज है जो बहुत से लोग खाते हैं खास करके चाइना, जापान, कोरिया जैसे देशों में। क्योंकि जिस देश में किसी भी चीज को खाया जा सकता है उस देश का नाम और कुछ नहीं बल्कि चाइना ही होगा ना। और चीन के शंगाई शहर में इसे सबसे ज़्यादा खाया जाता है। वैसे अगर आपको इस के बनने का तरीका बताएं, तो आप हैरान हो जाएंगे। क्योंकि नहीं इसे पकाया जाता है नहीं रोस्ट किया जाता है। इसे सिर्फ गरम पानी में उबाला जाता है अब आप समझ लीजिए कि चीनी लोग इसे भी जिन्दाए खा जाते हैं इसका सबूत आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं कि किस तरह इन पर नीमबू छड़कते ही ये पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं और इसको खाने की वज़े से कई लोग होस्पिटल भी पहुँच गए लेकिन फिर भी चायना के लोग अपने हरकतों से बाज कहाने वाले हैं बेशक आप लोगों ने अक्टोपस का नाम सुना होगा क्योंकि ऑक्टोपस अक्सर लोगों को फिल्म और कार्टून वगरे में दिख जाते हैं पर वो सब तो छोड़िये लोग इन आठ पैरों वाले जानवर को खाने का भी शौक रखते हैं जिसकी वज़े से लोग अन दा स्पोर्ट भी मर जाते हैं पर फिर भी वो अपनी हरकतों को छोड़ने वाले नहीं है और अगर आपको ऑक्टोपस के नुकसान समझ में नहीं आ रहे तो जरा इन मौतरमा को देख लीजी जो ऑक्टोपस खाने बैठी थी लेकिन जिन्दा उक्टोपस ने इन्हें अपना नाश्टा बनाने की सोच ले जिस कारण इनके आसू तक निकल गए पर फिर भी ये आपको चीन के हर दूसरे रेस्टोरेंट में खाने को मिल जाएंगे और ये आपकी प्लेट में ऐसे घूमेंगे कि आपको देखकर ही कुछ खाने का मन नहीं करेगा लेकिन यहां के लोग बड़े चाव से इसका स्वाद लेते हैं चीन, वियतनाम और इंडिनेशिया जिसे दीशों में एक ऐसी चीज खाई जाती है जिसका नाम सुनकर ही आप कहेंगे चार दिन तक खाना निखाऊंगा क्योंकि ये कुछ और नहीं बलकि बंदर का सर है जी हां, यहां के लोग मंकी हैट को खाते हैं और वो भी जिन्दा कई रेश्टरेंट ऐसे भी है जिनमें बंदर को मार कर सीधा उनका सर थाली में परोस दिया जाता है और लोग इसे बड़े चाव से खा भी लेते हैं क्योंकि यहां के लोगों का कहना है कि बंदर का सर खाने की प्रथा आज से नहीं बलकि कई सालों से चली आ रही है अब इनकी प्रथाएं भी बड़े अजीब हैं जहां पर यही बंदर कभी हमारे पूरवज हुआ करते थे यह लोग उसे ही मारने की प्रथा बनाने में लगे हुए उपर से यह लोग इस बात को भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि से खाने से हजारों तरह की बीमारियां होती है लेकिन इन्हें बीमारियों से क्या इन्हें तो दुनिया भर में बीमारी फैलाने से मतलब है जो इन्होंने फैला भी दिये दोस्तों अमीद है आपको अपने हूस्टो दोस्ट सैम की इस वीडियो में काफी मजा रहा होगा और अगर हाँ तो भाईया साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हम फ्यूचर में भी ऐसे वीडियो लाते रहें हाकरल बात करें अगर आइलेंड की तो वैसे तो ये बहुत ही खुबसुरत देश है लेकिन यहां के लोग कुछ ऐसा खाते हैं जिसके बारे में हम नॉर्मल लोग सूच भी नहीं सकते क्योंकि यहां का फेवरेट फूड हाकरल है जियां यह फूड शार्क फिश से बनाया जाता है और शार्क से बनने वाला यह फूड काफी अलग तरीके से बनाया जाता है जिसमें सबसे पहले शार्क फिश को पकड़ कर कई टुकडों में काड़ दिया जाता है उसके बाद इसे 7 दिनों तक जमीन के अंदर रखा जाता है और फिर fermentation के प्रोसेस के लिए इसे 4-5 महिनों तक ऐसे ही छोड़ दिया जाता है इस दोरान इनकी बाड़ी में अमोनिया जम जाता है और कहा ये भी जाता है कि जब इसे 4-5 महिनों बाद निकाला जाता है तब ये इतने जादा बदबुदार होते हैं कि कोई इनके पास खड़ा भी ना हो पाए अब आप खुद ही सोचे इतने बदबुदार चीज से बनने वाले फूड को लोग बड़े मज़े से खाते हैं क्योंकि जिस मीट को 4-5 महिनों तक ऐसे ही रख दिया गया हो वो किसी जहर से कम नहीं होगा लेकिन अब इन लोगों को कौन बताए कि इन्हें तो शार्क खाना बहुत पसंद है जिसे भारी मातरा में खाती भी पफर फिश क्या कभी आप लोगोंने पफर फिश के बारे में सुना है क्योंकि ये दुनिया की सबसे खतरناक मचली है जिसके अंदर जहर पाया जाता है लेगिन फिर भी जापान के लोगों की माने तो इस मचली से इतना प्यार करते हैं कि लोग हर दूसरे तीसरे दिनी से खाने पहुंच जाते हैं अब इसके जहर का अंदाजा आप इसी बात से लगा लीजिए किसे काटने के लिए स्पेशलेस्ट शैफ चाहिए होता है जिने पता हो कि पफर फिश कैसे बनाई जाती है वरना अगर किसी आम इंसान ने से काट कर पका कर आपके सामने रख दिया तो आप ये समझ लीजिए कि आप जादा समय तक जीवित नहीं रह पाएंगे और सिर्फ गवर्मेंट सर्टिफाइड शैफ ही इस पफर फिश को बना सकते है वरना और किसी ने बनाये तो बंटादार हो जाएगा कहा जाता है कि एक पफर फिश में इतना जहर होता है कि 30 लोग आराम से मर सकते हैं कासू काशू मर्जू चीज ना अंडा दे सके उसके बाद इसे किसी अंधेरे कमरे में जहां पर सूरज की रोष्णी ना पड़े उस जगह पर 3-4 महीनों के लिए बंद कर दिया जाता है फिर इन 3-4 महीनों में इस चीज के उपर कई सारे कीडे मकोडे पढ़ने शुरू हो जाते हैं और इसे खाने से इनसान को चक करना पड़ता है कि कहीं वो चीज के साथ कीडे मकोडे तो नहीं अपने पेट में खाये ले जा रहा है इसे बनने के तरीके की वज़े से इस चीज को यूरॉप में बंद कर दिया गया है लेकिन अभी भी ब्लैक मार्केट में इसे काफी महंगे रेट पर चुकी है जी हाँ आपने बिल्कुल सही समझा इस दुनिया में कुछ ऐसे फल भी पाय जाते हैं जिने कच्चा खाने से इनसान निपड़ सकता है ऐसे में अकीब ही उनी फलों में से एक है हाला कि यहां की लोगों को ये बात बहुत अच्छे से पता है कि इसे तब तक बिल चांशा खाने के एक घंटे के अंदर यह हॉस्पिटल नहीं ली जाया गया तो काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है स्टार फ्रूट अब जिस फल के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं ये शायद आपने भी कभी नगभी खाया हो क्योंकि स्टार प्रचर इस बात की तहता गए तो पता चला जिनकी किड़ने खराब है उनके लिए फल जान लेवा है जिसे खाने से पहले तो पेट में दर्द होता है और फिर दर्द इतना जादा बढ़ जाता है कि इसे बरदाश करना ही मुश्किल हो जाता है हाला कि जिन लोगों को किड़ के लिए हमें कॉमेंट कर दीजिए और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें देनेवाद